नमस्कार, स्वागत है आपका technical sarthi चैनल पर। आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे SBI net banking का यूज़ करते हुए किसी को पैसे किस तरीके से भेज सकते हैं। SBI net banking में Quick Transfer की मदद से आप बिना बेनिफिशरी ऐड किए आप किसी भी अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, फिर चाहे उनका बैंक अकाउंट SBI bank में हो या चाहे किसी अन्य बैंक में हो। SBI net banking को यूज़ करते हुए Quick Transfer की मदद से किसी को पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे पहले हमें गूगल क्रोम ऐप को ओपन कर लेना है। दोस्तों, आप यह प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप देखने के बाद अपने फ़ोन से भी SBI net banking का यूज़ करते हुए Quick Transfer की मदद से किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर गूगल क्रोम ओपन करने के बाद हमें सर्च बॉक्स में SBI net banking लिख के सर्च कर लेना है। यहाँ पर हमें सबसे पहली वाली साइट को ही ओपन कर लेना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें यूज़र नेम डालना है, यहाँ पर हमें पासवर्ड और यहाँ पर हमें कैप्चा कोड डाल देना है जो कि हमें यहाँ पर नीचे दिख रहा है। इसके बाद हमें लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर मैं अपनी डिटेल्स डाल के लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करने के बाद वन टाइम पासवर्ड वाला ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर जो भी हमारे फ़ोन पर वन टाइम पासवर्ड यानी OTP आई है उसे यहाँ पर फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन हो जाने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हम हमारा अवेलेबल बैलेंस चेक कर सकते हैं क्लिक करके। दोस्तों, पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए हमें पेमेंट ट्रांसफ़र वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर सबसे ऊपर ही पहला ऑप्शन आप Quick Transfer का देख पाएंगे, quick transfer without adding beneficiary, यानी कि बिना किसी बेनिफिशरी को ऐड किए ही आप किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए हम Quick Transfer वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है बेनिफिशरी का नाम यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद उसका अकाउंट नंबर और अकाउंट नंबर को यहाँ पर वेरीफाई कर देना है, यानी कि दो बार हमें अकाउंट नंबर लिखना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे जो पेमेंट ऑप्शन है उसमें पूछ रहा है विद इन SBI, यानी कि SBI का अकाउंट है तो इस पर सेलेक्ट करना है, और यदि आपका SBI का अकाउंट नहीं है तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। मेरा यहाँ पर SBI का ही अकाउंट है तो मैं with in SBI option select कर लेता हूँ और अपनी डिटेल्स फिल करके और फिर मैं इसको प्रोसेस करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर नाम और अकाउंट नंबर फिल करने के बाद अमाउंट वाले ऑप्शन में जितना अमाउंट हमें ट्रांसफ़र करना है वो लिख देना है और यहाँ पर हमें पर्पज़ सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस पर्पज़ से किसी को पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं। उसके बाद जो पर्पज़ वाला ऑप्शन है उसमें मैं यहाँ पर लोन वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। नीचे यहाँ पर हमें I accept वाला चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें अपनी डिटेल्स को वेरीफाई करना होता है, यानी कि चेक कर लेना होता है। डिटेल्स को चेक करने के बाद हमें कंफर्म वाले बटन पर क्लिक कर देना है। कंफर्म वाले बटन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें OTP enter करनी है जो कि हमारे फ़ोन पर आ चुकी है। यहाँ पर OTP enter करने के बाद हमें कंफर्म वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो हमारी ट्रांजैक्शन है वो कम्प्लीटली सक्सेसफुल हो गई है और हमारे जो पैसे हैं वो ट्रांसफ़र हो गए हैं। दोस्तों, आप भी कुछ इसी तरीके से Quick Transfer की मदद से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you so much for watching.